नमस्कार, आप देख रहे हैं Prime News24, मैं हूं वैशाली। नमामि गंगे यात्रा को लेकर जन से जल को जोड़कर गंगा की अविरल निर्मलता और उसके महत्व को जन जागरूकता अभियान से जोड़कर गंगा यात्रा के एक पखवाड़े बिजनौर, वहीं दूसरे पखवाड़े बलिया से होकर चलने वाली अलौकिक यात्रा 27 जनपदों से होकर गुजर रही है। उन्नाव जनपद के बक्सर में रात्रि विश्राम के साथ यात्रा लगभग 9 बजे पहुंची, जिसमें जिले की प्रभारी मंत्री कमला रानी, मंत्री नीलकंठ तिवारी और बाल एवं पुष्टाहार मंत्री स्वाति सिंह, वहीं विधानसभा अध्यक्ष हृदय नारायण दीक्षित के साथ उन्नाव सदर विधायक पंकज गुप्ता मौजूद रहे। प्रशासन की मौजूदगी में जैसे ही यात्रा बक्सर पहुंची, इसके बाद गंगा आरती का कार्यक्रम संपन्न हुआ, जिसमें भारी मात्रा में चहलकदमी मची रही। जनसंपर्क एवं सूचना विभाग की ओर से विभिन्न सांस्कृतिक कार्यक्रम, नुक्कड़ नाटक, जादू और कठपुतली नृत्य का भी आयोजन किया गया, जिसमें दर्शकों की भारी भीड़ रही। उन्नाव जिले की सीमा में आते ही गंगा रथ यात्रा का स्वागत त्रिवेणी काशी स्कूल के छात्रों द्वारा पुष्प वर्षा कर किया गया। अध्यक्ष विधानसभा उत्तर प्रदेश हृदय नारायण दीक्षित, जिला प्रभारी मंत्री कमला रानी, मंत्री स्वाति सिंह, सांसद उन्नाव हरि साक्षी, जिला पंचायत अध्यक्ष संगीत सेंगर, विधायक पंकज गुप्ता, विधायक ब्रजेश रावत, जिला अध्यक्ष भाजपा सहित अन्य गणमान्य लोग और पार्टी पदाधिकारी, कार्यकर्ता और भारी संख्या में क्षेत्रीय लोग मौजूद रहे। बिहार से लेकर बक्सर तक जगह-जगह यात्रा का स्वागत किया गया। भगवंत नगर को भी दुल्हन की तरह सजाया गया है। वहीं केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी और उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य के न आने से लोगों में रोष भी व्याप्त रहा और अधिक समय देख लोग अपने-अपने घर वापस चले गए। गंगा में विभिन्न प्रकार की नावें और एसडीआरएफ की टीमें भी तैनात रहीं। Prime News24 के लिए अनिल प्रजापति की खास रिपोर्ट।